y बराबर क्या दिया है? sin log x दिया है तो y बराबर sin log x का dc कैसे निकलेगा? तो सबसे पहले तो आप लिख देंगे differentiating with respect to x यानि कि x के respect में इसका differentiation करने पर यहाँ पर लिख देंगे differentiating with respect to x तो इधर भी d by dx होगा और इधर भी d by dx होगा देखें, d by dx of y और इधर भी होगा d by dx of y sin log x तो y का dc x के respect में तो यह सीधे d by by dx ही होगा और यहाँ पर आपको chain बनाना पड़ेगा तो chain कैसे बनेगा? तो पहले पूरे function को लिखेंगे पहले को मिट आएंगे जो बचेगा उसके respect में dc और जिसके respect में dc निकाल रहे हैं उसका अगलेस tip में dc फिर पहले को मिट आएंगे जो बचेगा उसके respect में dc निकालते हैं और तब तक घुमाते हैं जब तक यह x के respect में ना आ जाए ठीक है? देखें लिखेंगे d by d पूरे को लिख देजे यानि sin log x को हम लोग लिख देंगे ठीक है? पहले वाले कुमिट आईएगा तो क्या बच रहा है? log x बच रहा है यानि log x के respect में फिर लिखेंगे d by d और इस log x का dc किसके respect में? तो log x का dc x के respect में पहले पूरे को लिखेंगे पहले को मिट आएँगे तो log x के respect में फिर log x का अगले इस tip में फिर पहले को मिट आएँगे जो बचेगा तो यहाँ पर x बच रहा है तो x के respect में ठीक है? तो देखें, sin x का dc x के respect में cos x होता है यहाँ पर देखेंगा sin x का dc x के respect में क्या होता है cos x वैसे sin y का dc y के respect में क्या होगा cos y तो यहाँ x है और यहाँ भी x है तो यहाँ पे भी x ही होगा यहाँ y है और यहाँ भी y है तो यहाँ भी y है तो यहाँ भी क्या होगा y ही होगा किवल sin का cos हो जा रहा है है ना और यहाँ पे जो function रह रहा है, वो पूरा यहाँ पर लिखा जा रहा है, ठीक है, तो देखिएगा sine का dc सीधे क्या हो जाएगा cost हो जाएगा, और यहाँ पे भी log x है, और यहाँ पे भी log x है तो यहाँ पे भी क्या आएगा, log x ही आएगा, क्यों फ़ास्ट वाला function change होता है फिर यहाँ आईए तो यहाँ तो log x से पूरा log x का dc x के respect में क्या होता है 1 by x तो यहाँ पर हम सीधे लिख देंगे 1 by x सजा दीजिए तो हो जाएगा cos log x by x यही जो result आया तो आपके dy by dx का result आया